वे लोग आपके परिवार के लिए खतरा बन सकते हैं। इसे English में कैसे कहेंगे? They pose a threat to your family. They pose a threat to your family. एक English में फ्रेज होता है pose a threat. इसका मतलब होता है जब एक चीज़ आपके लिए खतरा बन रही है, एक चीज़ खतरे का संकेत है, खतरा बन सकती है या खतरा बन रही है, खतरा साबित हो रही है, इन सब का एक ही मतलब है, एक ही सेंस है कि कोई चीज़ खतरा बन रही है, समथिंग पोजेज a threat. इस फ्रेज को मैं आपकी ज़ुबान पे ले आऊँगा, मैं आपकी इतनी प्रैक्टिस करवाऊंगा। तो इस वीडियो के एंड तक मैं आपको काफ़ी सारे सेंटेंसेस देने वाला हूँ एग्जाम्पल्स के तौर पे, जिनसे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो मैं जब आपको सेंटेंसेस बताऊंगा तब आपको इस फ्रेज का यूज़ करके उनको English में ट्रांसलेट करना है। इससे आप एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे और अच्छे से सीख जाएंगे। वो शेर हम सबके लिए खतरा है। जैसे जंगल में कुछ लोग कैंपिंग कर रहे हैं और उन्हें पता चल गया वहाँ पर एक शेर रहता है, वो शेर तो हम सबके लिए खतरा है। That lion poses a threat to all of us. Something poses a threat मतलब कोई चीज़ खतरा बनती है, आशंका है किसी अनहोनी की, कोई चीज़ किसी चीज़ पे खतरा बन रही है, किसी इंसान पे खतरा बन रही है, मतलब it poses a threat. ऐसे लिंक्स हमारे बैंक अकाउंट के लिए खतरा बन सकते हैं। आजकल व्हाट्सएप, Instagram, कहीं कहीं पर पता नहीं कौन कौन से लिंक आ जाते हैं, आप ये जीत गए, आप ये प्राइज़ जीत गए, ये करो वो करो, वहाँ पर लिंक्स दिए होते हैं, वो लिंक्स हमारे बैंक अकाउंट के लिए खतरा बन सकते हैं। English में कहेंगे such links pose a threat to our bank accounts. Such links pose a threat to our bank accounts. Eye flu हम सब के लिए खतरा बना हुआ है। शायद आप जानते होंगे कि ये काफ़ी फैल रहा है, तो English में इसे कैसे कह सकते हैं उस फ्रेज का यूज़ करके? Eye flu poses a threat to all of us. Eye flu poses a threat to all of us. Generally इसका यूज़ हम इंडेफिनेट, प्रेजेंट इंडेफिनेट में करते हैं, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में नहीं। प्रोग्रेसिव फॉर्म में pose a threat का यूज़ बहुत रेयरली होता है, आई थिंक नहीं होता है। Eye flu poses a threat to all of us. Rash driving पैदल चलने वालों के लिए खतरा बनी रहती है। जो रैश ड्राइविंग करते हैं लोग, बिना रूल्स को ओबे करते हुए बहुत फास्ट करते हैं। English में कहेंगे rash driving poses a threat to passers by और reckless driving poses a threat to pedestrians. Pedestrians और पासर्स बाय कहते हैं राहगीरों को, जो आप सामने देख रहे हैं, जो रोड पर चलते हुए लोग होते हैं उनको बोलते हैं पासर्स बाय। पासर बाय का प्लूरल है पासर्स बाय। पेडेस्ट्रियंस, राहगीर, पैदल यात्री। तो रैश ड्राइविंग को आप रेकलेस ड्राइविंग भी कह सकते हैं। रेकलेस ड्राइविंग और rash driving poses a threat to passers by. आतंकवाद पूरे राष्ट्र के लिए खतरा बना हुआ है। इसे आप English में कैसे कहेंगे?
आतंकवाद को English में बोलेंगे terrorism. Terrorism poses a threat to the whole nation. To the whole nation, पूरे राष्ट्र के लिए ये थ्रेट पोज करता है। Terrorism poses a threat to the whole nation. Driving करते वक्त फ़ोन चलाना हमारी सेफ्टी के लिए ख़तरा बन सकता है, ख़ास तौर पे व्हाट्सएप के ऊपर किसी से चैटिंग करना। Using phone while driving poses a threat to our safety. Using phone while driving poses a threat to our safety. क्या आपने भी सही से बनाया था? रास्ते के गड्ढे आती जाती गाड़ियों के लिए खतरा बन सकते हैं। खतरा नहीं, बहुत खतरा बन सकते हैं सच में। Pose a threat का यूज़ करना है। अक्सर क्या होता है ना, आप कोई वर्ड फ्रेज सीख तो लेते हैं, लेकिन ज़रूरत पड़ती है जब आपको कुछ बोलना पड़ता है तो आप उसका यूज़ ही नहीं करते। फिर आप सिंपली जो वर्ड सबसे कॉमन होते हैं जैसे कि प्रॉब्लम, बोल देंगे कि potholes are the problem, potholes are very bad for us, ये ये आ जाते हैं हमारे सामने जो बेसिक वर्ड्स होते हैं। तो उसके लिए मैं आपकी प्रैक्टिस करा रहा हूँ मल्टीपल सेंटेंसेस देकर। तो आप बताओ, अब ऐसा आपको बोलना पड़ गया अचानक तो आप कैसे बोलेंगे? यहाँ पर आप उसका यूज़ कर सकते हैं। तो आप कहेंगे the potholes on the road pose a threat to the ongoing vehicles. The potholes on the road poses a threat to the ongoing vehicles. गीले फर्श पर भागने से गिरने का खतरा होता है, तो इसे आप कैसे कह सकते हैं? कहेंगे running on wet floors poses a threat of falling. So something poses a threat मतलब कोई चीज़ खतरा बनी हुई है। So friends, people's not subscribing to the channel poses a threat to the overall growth of the channel. I wish everyone understood this. Thank you very much for watching this video lesson by the way. बात करते हैं अगले वीडियो लेसन में। टिल देन अपना ख्याल रखना, सीखते रहिए, इम्प्रूव करते रहिए अपने आप को। बात करते हैं अगले वीडियो लेसन में। बाय।